नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल बायोग्राफी इन हिंदी में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आनंद पिरामल की। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि आनंद पिरामल ने हाल ही में Isha Ambani से शादी की है और इस तरह वे Mukesh Ambani जी के दामाद हैं। आप सभी को भी जानने की उत्सुकता होगी कि आखिर कौन है ये आनंद पिरामल। तो चलिए जानते हैं उनकी कहानी को। लेकिन उससे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा। आनंद पिरामल का जन्म 25 अक्टूबर 1985 को एक अच्छे business फैमिली में हुआ। आनंद पिरामल के पिता का नाम अजय पिरामल है, जो कि एक अरबपति businessman हैं और Piramal Group के चेयरमैन हैं। आप सबको बता दूं कि इनका business सबसे ज्यादा pharmaceutical, financial services, real estate, health care और ग्लास पैकेजिंग में है। आनंद की मां का नाम स्वाति पिरामल है, जो कि एक business वुमन है और साथ ही एक डॉक्टर भी हैं। इनकी एक बड़ी बहन है जिनका नाम नंदिनी पिरामल है। आनंद की पढ़ाई के बारे में बात करें तो आनंद ने मुंबई शहर के कैथेड्रल और जॉन कॉनन स्कूल से पढ़ाई करी है और इनके पास मास्टर ऑफ business एडमिनिस्ट्रेशन और अर्थशास्त्र में स्नातक की डिग्री भी है। उन्होंने ये डिग्रीज अमेरिका के हार्वर्ड business स्कूल और पेनसिल्वेनिया विश्वविद्यालय फिलाडेल्फिया से प्राप्त की है। सन 2004 में जब आनंद कॉलेज में थे तब उन्होंने दिया नाम के एनजीओ की स्थापना गरीब लोगों की मदद के लिए की थी। अपने करियर के शुरुआती दौर में आनंद दो फील्ड्स में कंफ्यूज थे, एक कंसल्टेंसी और दूसरा एंटरप्रेन्योरशिप। तब उनके परिवार के मित्र और प्रतिष्ठित businessman Mukesh Ambani ने उन्हें एंटरप्रेन्योरशिप के लिए प्रोत्साहित किया। सन 2012 में आनंद ने स्वास्थ्य देखभाल को बढ़ावा देने के लिए पिरामल ई स्वास्थ्य की स्थापना की। ई स्वास्थ्य में उन्होंने हेल्थ मैनेजमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के अधिग्रहण का नेतृत्व किया। पिरामल ई स्वास्थ्य को मर्ज करके पिरामल स्वास्थ्य बनाया गया, जो आज भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट हेल्थ केयर है। इसके 4000 से ज़्यादा कर्मचारी, 490 से ज़्यादा डॉक्टर्स, 36,000 से ज़्यादा पेशेंट्स को 11 राज्यों में रोज अपनी सेवाएं mobile, medical units, telemedical units के माध्यम से दे रहे हैं। 2013 में पिरामल स्वास्थ्य ने फॉर्ब्स फिलैंथ्रोपी अवार्ड और 2015 में टाइम्स सोशल इम्पैक्ट अवार्ड जीता। इसके बाद आनंद ने पिरामल रियलिटी की स्थापना की, जिसमें आनंद ने मुंबई भर में प्राइम लैंड पार्सल के अधिग्रहण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने एक कुशल टीम का निर्माण करते हुए विश्व स्तरीय विकास की डिजाइनिंग करी। फिर कुछ समय बाद उन्होंने Piramal Group के कार्यकारी निर्देशक का पद ले लिया। पिरामल समूह के विकास के लिए उन्होंने बैंकिंग कंपनी गोल्डमैन जैक्स और private equity firm Warburg Pincus में इन्वेस्ट किया। इसके बाद वे 2015 में $434 मिलियन जुटाने में सक्षम हो गए, जो भारतीय रियल एस्टेट का सबसे बड़ा प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टमेंट था।
उनके इन्हीं कार्यों के चलते कई अवार्ड्स भी मिले हैं। 2017 में आनंद ने Hurun real estate unicorn of the year award और 2018 में young business leader of the year award जीता है। आनंद के बारे में जाना जाता है कि उन्हें देश विदेश में ट्रैवल करना अच्छा लगता है। उन्हें फुटबॉल देखना और क्रिकेट खेलना भी पसंद है। वे Indian merchant chamber of youth wing के प्रेसिडेंट भी हैं। आनंद पिरामल की Isha Ambani के साथ शादी की बात करें तो आनंद मई 2018 में ईशा से मिले थे। आप सब जानते ही हैं कि Isha Ambani Mukesh Ambani जी की बेटी हैं। आनंद ने ईशा को महाराष्ट्र के महाबलेश्वर मंदिर में प्रपोज किया था, जिसके बाद दोनों फैमिलीज ने लंच पार्टी रखी थी। 12 दिसंबर 2018 को आनंद पिरामल और Isha Ambani की शादी मुंबई में अंबानी निवास अंटीलिया में बड़ी धूमधाम से हुई। इसके पहले इनके Pre wedding Festive को 8 और 9 दिसंबर को राजस्थान के Udaipur शहर में रखा गया था। इस फेस्टिव और शादी में न केवल देश की सभी जानी मानी हस्तियां आई थी, बल्कि विदेशों से भी कई मेहमान आए थे। हम सभी उनके सुखद वैवाहिक जीवन की कामना करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी businessman आनंद पिरामल की जीवनी। आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके लिए अपने व्यूज़ कमेंट में ज़रूर लिखें और मेरी वीडियोस को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।